ठीक है, तो क्रिएट अ न्यू website आपके लिए उसके जाना होगा कि सेलेक्ट करेंगे क्या साइट में, साइट का जो मेनू है उसमें, और वहाँ से आप न्यू site क्लिक करेंगे। ठीक है, यहाँ पे नीचे दिखाया गया है साइट जो मेनू है उसके साइट दिया है, डेटा व्यू दिया है, पैनल दिया है, यहाँ पे दिखा रहा है। ठीक है, site, data view, panel, window है, ये आ, इसका मेनू है। तो उसमें से हमको साइट क्लिक करना है और उसके बाद न्यू में क्लिक करना है। ठीक है, इसका शॉर्टकट भी दिया गया है, control plus shift plus N दबाते हैं तो ये न्यू site के लिए रहेगा। ठीक है, तो हम उसको क्लिक करेंगे और नया डायलॉग बॉक्स आएगा जिसमें से हमको ये इस तरीके से डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा। ठीक है, इस डायलॉग बॉक्स में हम क्लिक करते हैं न्यू site में, तो क्या क्या दिया गया है, टेम्पलेट दिया गया है, दो सेक्शन बटा हुआ है। ठीक है, तो जनरल दिया है और टेम्पलेट। जनरल में आप क्या दिया है, one page site, empty site और इंपोर्ट site wizard. ठीक है, वन page site मतलब एक ही पेज का वेब, website रहेगा। एम्प्टी साइट मतलब उसमें कोई पेज नहीं रहेंगे, आप अपनी इच्छा अनुसार उसमें पेजेस डाल सकते हैं। और तीस, तीसरा ऑप्शन क्या दिया गया है, इंपोर्ट site wizard. ठीक है, मतलब विजार्ड चालू होगा कि ऑटोमेटिक वो साइट बनाने के लिए वो रहेगा, उसका उपयोग करके बनाया जा सकता है। तो पहला सेलेक्टेड हुआ है वन page site और उसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है create a new site with a single blank page. आपको एक ब्लैंक पेज देगा क्योंकि ये सिंगल पेज का और उसको बनाना रहे। यहाँ पे देखेंगे नीचे लोकेशन देगा कि वो आपका जो साइट है वो कहाँ स्टोर होगा। जैसे यहाँ पे दिखाया गया कि बाय डिफॉल्ट जो लोकेशन है वो क्या है, सी ड्राइव के अंदर डॉक्यूमेंट एंड सेटिंग के अंदर लैब और यहाँ पे माई डॉक्यूमेंट और माई फर्स्ट website नाम से फोल्डर है, वहाँ पे ये स्टोर होगा, फाइल स्टोर होगा। ठीक है, यहाँ पे डेट मैनेज लिस्ट दिया है कि नेम दिया गया क्या, माई फर्स्ट website, ये उसका नाम है। आप इसको एडिट कर सकते हैं और लोकेशन को बदल भी सकते हो। कैसे बदलोगे तो ब्राउज में जाके ये जो दिया है ब्राउज, उस पर जाके हम आ, उसको उस लोकेशन को बदल सकते हैं जहाँ पे आपको स्टोर करना है। ठीक है, इस तरीके से ये आपका स्टेप्स रहेगा कि कैसे यूज करना है। ठीक है, यहाँ पे वही चीज़ें बताया गया है, एम्प्टी साइट पे ब्लैंक रहेगा। ओके, अब जैसे ये स्टोर होता है तो देखो यहाँ पे इस वाले सेक्शन में ये आपका जो इंटरफेस है आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस वेब का, तो इसमें दिखाई देता है कि आपके जो टास्क पेन है, ठीक है, टास्क पेन के अंदर लोकेशन दिखा दिया फोल्डर, ठीक है, सी ड्राइव जो लोग हम लोगों ने सेलेक्ट किया था ये वाला, ये इसका लोकेशन है। लोकेशन में क्या दिया है, सी ड्राइव के अंदर फोल्डर कौन सा, माई डॉक्यूमेंट के था, माई फर्स्ट website, ठीक है, तो ये फोल्डर के अंदर आ जाएगा ये, ठीक है, इस लोकेशन में। अब यहाँ पे साइट भी दिखाया है कि नेम और टाइटल डाल के there are no file in the folder, इस फोल्डर पे कोई भी फाइल नहीं है। तो ऊपर में देखो कंटेंट ऑफ द folder है, फाइल और फोल्डर का सिंबल है, यहाँ से हम उसका यूज कर सकते हैं कैसे काम होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
देखिए now you can create web pages for this website. Navigate to the location, जो लोकेशन क्या है माई डॉक्यूमेंट में, where you store the website, जहाँ पे आपका website स्टोर है। यहाँ पे आइकॉन दिया गया है। Notice the folder icon contain such a image, flash animation, web pages and style sheet etcetera will be automatically stored in the folder. तो हम जैसे ही इसको यूज़ करते हैं तो ऑटोमेटिक इस फोल्डर में बहुत सारे कंटेंट स्टोर हो जाएगा, जहाँ पे आ, हमारा WEBPAGES है, जिसमें इमेज हो सकता है, इमेज, फ्लैश एनिमेशन हो गया, जो मूविंग चीज़ें रहती है उसको फ्लैश के अंतर्गत आता है, ठीक है। WEBPAGES होंगे, style sheet होंगे, ये सब चीज़ें ऑटोमेटिक स्टोर हो जाएगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं कि क्रिएट अ web page, हम एक web page कैसे बनाएंगे। अभी तो हम website का लोकेशन बनाए हैं, web page बनाने के लिए जाते हैं तो क्या क्या फाइल में जाएंगे, न्यू में जाएंगे और पेजेस में जाएंगे, ठीक है। फाइल विंडो अपीयर होगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस तरीके से फाइल में पेज जाएंगे। जनरल दिया है, एच टी एम एल दिया है, एस पी एक्स दिया है, एस पी दिया है, P S P, C S S, ठीक है, मास्टर पेज, इस तरीके से। तो हम H T M L page बनाएंगे पहले जनरल के अंदर, तो उसको सेलेक्ट किया गया है, ठीक है। अब देखिए सेकंड में दिया गया है पेज क्लिक करने के लिए कि आपको न्यू में आ, क्या होता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस वेब में अंदर का एच टी एम एल या ए एस पी कोड करना चाहते हैं style sheet, तो वो सेलेक्ट कर सकते हैं। हम H T M L select कर रहे हैं और ओके पे क्लिक करते हैं। जैसे ही H T M L click करके हम ओके में क्लिक करते हैं, इस तरीके से फाइल खुल जाएगा। तो यहाँ पे अनटाइटल्ड वन दिया हुआ है, ये पहला पेज web page है, इसको अभी हमने सेव सेव नहीं किया है, तो क्या आया है, untitled one dot H T M L नाम से स्टार्ट हो रहा है पेज, ठीक है। ये होम पेज बनेगा। इसको हम क्या कर सकते हैं, ये use standard naming convention, क्या बोलता है, use the standard naming convention जो बताया गया है कि इसका इसलिए किया जाता है कि ज़्यादातर website जब बाय डिफ़ॉल्ट चीज़ें खोजता है तो वो इंडेक्स में जाता है या फिर होम में जाता है, तो इसलिए इसको index dot H T M L कराता है। यदि हम उसको होम पेज बनाना चाहते हैं, होम पेज, ठीक है, होम मतलब क्या होता है, घर, मतलब जो पहला पेज होगा जो हमको website चालू करने पे जो दिखाई देता है उसको हम होम पेज कहते हैं। तो उसको हम इंडेक्सिंग के तौर पे देखते हैं। जैसे आप गूगल खोजते हो, गूगल क्लिक करते हो, उसमें गूगल डॉट कॉम लिखते हो, तो जो पहला पेज है जिसमें सर्च इंजन रहता है सामने में स्पेस जिसमें आप कुछ टाइप करते हो, वो उसका होम पेज है। यदि आप सी जी स्कूल के डॉट इन करते हो तो जो पहला पेज स्टार्ट होता है वो क्या होता है, होम पेज होता है, जहाँ पे आप लॉगिन के लिए डालते हो, ठीक है। तो वो लॉगिन पेज जो है वो होम पेज हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ही आप अपना पेज को भी होम पेज बना सकते हैं, किस नाम से, index dot H T M L नाम से, ठीक है, या फिर home dot H T M, ठीक है। इस तरीके से ये क्या हो जाएगा आपका होम पेज या इंडेक्स पेज भी बोल सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से इसको सेव कर देंगे तो अनटाइटल्ड वन है वो क्या हो जाएगा, index dot H T M L या home dot H T M, ठीक है।
आगे जैसे बताया गया कि type of the file name as default और selected save you can you need not specify dot S T M या डॉट एस टी एम ठीक है, ये पहले से रहेगा, आपको सिर्फ़ फ़ाइल का नाम देना रहेगा और फ़ाइल का टाइप पहले से डिसाइड रहता है, इसलिए उसको किया जा सकता है। ठीक है, आगे देखते हैं। हेडिंग द फ़ाइल एक्सटेंशन, आपका जो जो हेडिंग है फ़ाइल का वो क्या होगा। तो हम हेडिंग के तौर पे यहाँ पे दिखा दिखा रहे हैं हेडिंग जो आपके टाइटल्स पे आए वो, तो एच टी एम एडिटर में सच यहाँ बताएगा कि automatically appended the required file extension, वो चीज़ें डाल देता है ऑटोमेटिकली एच टी एम एल या फिर डिफ़ॉल्ट के लिए। ठीक है, तो ये चीज़ दिया गया है। यहाँ पे टूल्स दिया गया है, आप पेज एडिटर ऑप्शन खोलेंगे तो आपको टूल्स मिलेगा। ठीक, तो टूल्स में क्या है, टूल्स में क्या है, पेज एडिटर ऑप्शन में क्लिक किए और page editor option dialog box खुलेगा। ये आपका पेज एडिटर डायलॉग बॉक्स है। ठीक है, इसमें आपको क्या करना है, सेलेक्ट द ऑथरिंग टैब। आपके ऑथरिंग टैब में जाएँगे, यहाँ पे बहुत सारे टैब्स दिए गए हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए कलर कलर कोडिंग से संबंधित है, ऑथरिंग दिया गया है, पिक्चर्स दिया गया है, रूलर एंड ग्रिड दिया गया है। रूलर और ग्रिड हम वर्ड में भी देखे हैं, रूलर जो होता है इंचेस स्केलिंग जो है, ग्रिड के मतलब रो और कॉलम टाइप का उसको बांट देगा आपकी स्पेसिफिक करने के लिए। ठीक है, ये लोकेशन जानने के लिए। <coughs> इंटेलिजेंस सीन्स दिया गया है, फॉन्ट फैमिलीज दिया गया है कि आपको फॉर्मेटिंग करने के लिए है टेक्स्ट के लिए, जनरल है, ऑटो थंबनेल है, डिफ़ॉल्ट फॉन्ट है, कोड फॉर्मेटिंग है और सी एस एस है। इस तरीके से पूरे पेज से संबंधित जो पेज में उपयोग होगा वो सारे फंक्शन इस ऑप्शन फंक्शन का जो ऑप्शन है यहाँ मिलेगा। तो हमको सबसे पहले हमको क्या देखना है, ऑथरिंग। ठीक है, ऑथरिंग को देखते हैं। ऑथरिंग टैब में फिगर जो दिया है उसमें करेंगे notice the default document type selected as H T M L. ठीक है, डिफॉल्ट क्या है, एच टी एम एल टाइप है। आप यदि फाइल का नाम डालते हैं और उसका एक्सटेंशन नाम नहीं डालते हैं तो वो किस नाम से जाएगा, तो एच टी एम एल नाम से जाएगा, वो बाय डिफॉल्ट है। ठीक है, आपको बाद में इसको बदलना चाहे तो बदल सकते हैं एच टी एम एल। ठीक है, you can change the setting and the and it is recommended to change default type declaration to H T M L five. आप चाहो तो क्या कर सकते हो, सेटिंग में H T M L five type में भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये ऑथरिंग वाला दिया गया है, ऑथरिंग डिफॉल्ट डॉक्यूमेंट टाइप कैसे दिया गया है, एच टी एम एल दिया गया है और डिफॉल्ट फाइल का एक्सटेंशन के जो शॉर्ट फॉर्म जो दिया गया है डॉट एच टी एम एल या फिर डॉट एच टी एम, ये दोनों एक ही है। ठीक है, दोनों एक ही लिए है, चार लेटर में और पांच लेटर। नीचे दिया है डॉक्यूमेंट टाइप डिक्लेरेशन, यहाँ पे H T M L four point zero zero one script दिया गया है, आप चाहो तो उसको फाइव भी बदल सकते हैं। इंटरनेट एक्सप्लोरर का दिया दिया गया जहाँ पे सेकेंडरी स्कीमा की इंटरनेट एक्सप्लोरर टेन जो है वहाँ से आगे बढ़ेगा। बहुत सारी चीज़ें हैं, चीज़ें भी यहाँ पे बताई गई, सी एस एस के बारे में भी बताया गया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सभी को आवाज़ आ रही है ना?
आवाज आ रही है क्लियर? बताते रहिएगा यदि आवाज नहीं आती है तो, ठीक है। हम्म, ओके, आगे बढ़ते हैं कि फाइल का एक्सप्रेशन, जो कॉन्फ़िगर एक्सप्रेशन जो है उसको कैसे, टूल्स में जाएंगे, एप्लीकेशन ऑप्शन में जाएंगे, ठीक है। टूल्स के अंदर ये एप्लीकेशन ऑप्शन है, है कि नहीं, एप्लीकेशन ऑप्शन में, और, अ, उसमें डायलॉग बॉक्स खुलेगा, उसमें, अ, कॉन्फ़िगर एडिटर, अ, टैब आएगा, उसमें क्लिक करना है। और इसमें क्या एक्सटेंशन लेफ्ट पेन में क्या दिया, application that handle the right, uh, extension right pane display, ये इस तरीके से दिया गया है, ठीक है। एप्लीकेशन ऑप्शन इस तरीके से। अब यहाँ पे देखो एप्लीकेशन ऑप्शन में क्या क्या जनरल है, कॉन्फ़िगर एडिटर है, रिपोर्ट व्यू है और F T P file transfer protocol का ये चार टैब दिया हुआ है। उसमें से हमको कॉन्फ़िगर एडिटर में जाना है। ये दो सेक्शन में बटा हुआ है, ठीक है। एक्सटेंशन दिया गया है और एडिटर्स दिया गया है। एक्सटेंशन जैसे A L X, A S A, A S A X, A S P, ये बहुत सारे एक्सटेंशन दिए गए हैं यहाँ पे सेलेक्ट है। और उससे एडिटर भी दिया गया है कि क्या क्या एडिटर पे काम करेगा। तो जैसे ए एल एक्स जो है वो क्या है, एक्सप्रेस वेब, यहाँ open as H T M L default होगा, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें बताया जा रहा है। यहाँ पे इसके बारे में बताया गया एक्सप्रेशन के लिए कि, अ, नोट किया गया है do not change any setting here for now, ठीक है। इसमें अभी कोई भी तरीके के परिवर्तन नहीं करना है, ठीक है। इसके बारे में जब अच्छे से समझ जाएंगे, अ, web page बनाने के बारे में, तब हम उसके आवश्यकता अनुसार उसमें बदलाव करेंगे। फिलहाल अभी कोई बदलाव नहीं करना है, इससे हो सकता है कि कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, ठीक है। आगे दिया गया है कि working with a web page, हम वर्किंग, अ, काम कैसे करेंगे web page के साथ। The biggest advantage of HTML editor such as Microsoft Express Web is that the code is written for you by the software. आ, यहाँ पे क्या करता है, आप जैसा बनाना चाहते हैं website, डिजाइन करना चाहते हैं, उसके लिए क्या करता है, जो, अ, एडिटर सॉफ्टवेयर है एम यू, वो कोड लिखता है। उसमें आपको कोड याद करने और लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ती, आपको सिर्फ सिलेक्शन करना रहता है देखकर, ठीक है। तो ये इसका बहुत ही, अ, बड़ा एडवांटेज है, ठीक है। और क्या दिया, type the following the body area, ठीक है। आपको बॉडी एरिया को दिखाई देगा जिसमें my home page लिखना है, ठीक है। This is website created using the H T M L, ये दो चीज़ों को लिखने की बात कर रही है। तो जैसे यहाँ पे लिखा गया, ये बॉडी एरिया दिखाया गया है, ठीक है। Default dot H T M से सेव किया गया, जो अनटाइटल्ड वन था उसको default dot H T M, ठीक है। और यहाँ पे क्या बॉडी शो कर रहा है, तो बॉडी के अंदर क्या लिखा गया है, my home page या this is, uh, उसके नीचे this is the website created using the H T M L editor, इतना लिखा गया है, ठीक है। लिखने के लिए सिंपल जैसे वर्ड में लिख रहे थे वैसे ही यहाँ पे कोई कोड नहीं लिखा गया है, ठीक है। अब देखो, when you created content, MU automatically indent uh, them as paragraph. You may notice that the paragraph element uh, indicated uh, see figure the below as P With the box above around the content you may be uses carriage return enter key M E M E W insert another paragraph ठीक है? तो यहाँ पे जैसे हम इतना लिखते हैं तो बॉडी के अंदर लिखा गया और जैसे इंटर करते हैं होम पेज तो ये इसको क्या बना देगा? एक पैराग्राफ बनाएगा। और जैसे हम इंटर करते हैं तो इंटर का मतलब क्या होता है? कैरिज रिटर्न कैरिज रिटर्न बोला जाता है उसको और नया पेज में चला जाता है, नया लाइन पे चला, उसको भी एक पैराग्राफ बनाएँगे। मैंने पहले भी बताया कि पैराग्राफ कब तक रहता है, उसमें एक वर्ड भी हो सकता है और बहुत सारे सेंटेंसेस भी हो सकता है जो पूरा एक पेज या फिर दो पेज में हो सकता है। जब तक आप इंटर की नहीं दबाते हैं तब तक वो एक पैराग्राफ बनाते हैं, ठीक है। यदि आप एक वर्ड लिखने के बाद या फिर एक करेक्टर लिखने के बाद इंटर दबा देते हैं तो वो एक पैराग्राफ बन जाएगा, ठीक है। तो ये पैराग्राफ का कॉन्सेप्ट रहता है कि जब तक आप इंटर दबाते हैं तब तक पैराग्राफ रहता है, ठीक है। सिमिलर आगे दिखा दिया है, बताया गया है, ठीक है, जो वर्ड प्रोसेसिंग तरह अगला है second point, now select the text my home page and do the following, ठीक है। आपको उसको सेलेक्ट करना है और पैराग्राफ में यहाँ दिखाया गया है कि ऑप्शन तो उसमें करना है कि select the style drop down located in the tool bar figure ठीक है। तो आपके जो uh, तो जो स्टाइल है उसमें जाके ड्रॉप डाउन से आपको सेलेक्ट करना है पैराग्राफ के, ठीक है। जैसे यहाँ पे सेलेक्ट किया गया है क्या, हेडिंग वन। तो हेडिंग वन का क्या, हेडिंग के लिए हम लोगों ने देखा था इलेवेंथ में कि टोटल छः प्रकार के हेडिंग होते हैं, एच वन से लेके एच सिक्स, ठीक है। एच वन सबसे बड़ा होता है, उसके बाद धीरे धीरे छोटा होते जाता है। तो हम हेडिंग के बारे में पढ़े हुए हैं, तो यहाँ से हम हेडिंग सेलेक्ट कर सकते हैं, कौन सा हेडिंग चाहिए, ये स्टाइल शीट के अंदर आएगा। यहाँ पे जैसे किया क्या किया, हेडिंग वन सेलेक्ट किया है फ्रॉम लिस्ट, किसके लिए, आपके माई होम पेज के लिए। और उसके बाद क्या किया है कि now select the text this is website created, उसके जो सेकंड लाइन के जो है पैराग्राफ उसको सेलेक्ट करना है और हेडिंग थ्री लेना है, मतलब इसकी साइज क्या होगी, होम मेन जो है ऊपर वाले से छोटी होगी, ठीक है। ड्रॉप डाउन लिस्ट से चुन लेंगे। One completed, once completed select view, view menu select करना है और पेज, फिर पेज के बाद कोड, ठीक है, उसमें जाएँगे और select codes located above the status bar. You will be see the uh, screen similar to uh, similar to the adjacent, ठीक है। यहाँ पे जैसे हम व्यू में जाते हैं, ऊपर में जो मेनू है उसमें तो देख सकते हैं, या फिर वहाँ पे भी ना जाएँ तो हमारा जो कल जैसे हम लोग बताए थे यहाँ, ठीक है, इस लोकेशन पे इसमें नहीं है, ये देखो यहाँ पे हम यदि एम ही देखते हैं, अनटाइटल दिखा है तो नीचे में दिया है डिजाइन, स्प्लिट और कोड। स्प्लिट मतलब दो सेक्शन में बढ़ जाएगा, डिजाइन और कोड दोनों दिखाएगा। सिर्फ डिजाइन देखना है तो डिजाइन देख सकते हैं, कोड देखना है तो कोड देख सकते हैं। स्प्लिट में दोनों दिखाएगा, दो, दो सेक्शन बांट के, ठीक है। तो इस तरीके से देखने के लिए व्यू है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा क्या कोड लिखा हुआ है, जो चीज़ हम कोड देखते हैं तो हमारे द्वारा सेलेक्ट करके इस तरीके से लिखा है, एच टी एम एल दिया है, बॉडी है, हमने सिर्फ लिखा क्या था, माई होम पेज, ठीक है। माई होम पेज लिखे और उसके बाद this is the website created, ये वाला लिखे थे एडिटर्स, ठीक है। तो फिर उसके बाद क्या कहते हैं कि होम पेज को सेलेक्ट किया और उसका स्टाइल में लिख के क्या किया, हेडिंग वन डाला। फिर उसके बाद this is website created using the H T M L जो टेक्स्ट था उसको सेलेक्ट किया और हेडिंग थ्री डाले। तो ये ऑटोमेटिक जो है सेलेक्ट करने के बाद ये कोड ऑटोमेटिक जनरेट हुआ है, ठीक है। इसमें हमको लिखना नहीं पड़ा है, ठीक है। तो इस तरीके से ये कोड दिखा रहा है, ठीक है। अब इसी की तरह से हम यदि हम उसको डिजाइन को देखेंगे, डिजाइन में सिंपल दिखाई देगा, व्यू पेज और डिजाइन, ये मेनू के थ्रू जाएंगे तब है, ठीक है। शॉर्टकट तो पहले से दिया हुआ है उसका यूज। अगला है the three view available in the menu, कौन कौन सा दिया है, डिजाइन व्यू, कोड व्यू और स्प्लिट व्यू, जो मैंने ऊपर में दिखाया, ठीक है, नीचे में दिखा हुआ है। तो डिजाइन में आपको सिर्फ डिजाइन दिखेगा कि web page दिखेगा कैसे, ठीक है। और कोड व्यू में क्या होगा, उसका कोडिंग कैसा होगा वो दिखेगा। और स्प्लिट में साइड बाय साइड अगल अगल बगल में उसकी कोडिंग भी दिखाई देगी और डिजाइन भी दिखाई देगी, ठीक है। तो हम इतना देखने समझ कि हम लोगों ने जैसे एच टी एम एल एडिटर के बारे में बात की शुरुआत में, तो हम लोगों ने देखा कि एच टी एम एल एडिटर क्या होता है। तो <clears throat> what you see is what you get, है ना, जैसा आप देखते हैं वैसा वो आ, वो पाते हैं, ठीक है। तो जैसा आप डिजाइन किए रहेंगे वैसे ही उसकी कोडिंग होगी, वो रहेगा, ठीक है। तो ये एडिटर का काम है, जो जैसा आप देख रहे हैं बना के कर रहे हैं वो आपको website जब बनेगा तब वो दिखेगा, ठीक है। यहाँ तक समझ आएगा? हेलो, यहाँ तक समझ में आ गया ना? चलो हम समझ आ गया तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे बताया गया यूजिंग मल्टीपल वेब ब्राउजर, ठीक है। मल्टीपल वेब ब्राउजर मतलब आपका website जब बन के तैयार होगा तो वो अलग-अलग वेब ब्राउजर में कैसा दिखेगा, हमें क्यों चाहिए ऐसा, हम क्यों ये ऑप्शन अप्लाई करना चाहते हैं, क्योंकि हमारा जो यूजर होंगे, हम website यदि होस्ट कर देते हैं तो हम ये तो नहीं कर सकते कि सबको बोल सकते कि आप सभी इंटरनेट एक्सप्लोरर में खोलो, ये उनकी मतलब यूजर्स की स्वतंत्रता है कि वो उसको क्रोम में खोलता है या फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर में या फिर ओपेरा में, जिसके मोबाइल या जिसके कंप्यूटर में जो ब्राउज़र होगा वो उसमें देखेगा, ठीक है। इसलिए हमको मल्टीपल वेब ब्राउज़र की सेटिंग करनी रहती है कि कैसे हम करेंगे। जैसे यहाँ पे बताया गया है आपको कि if you want to test your web page it is recommended to practice to test using the multiple web browser, however you may need to set up the browser list, ठीक। To specify multiple browser do do the following, ठीक है, कि आपको सेट करना रहेगा जब भी हम टेस्टिंग करेंगे कि आपका जो web page है वो अलग-अलग वेब ब्राउज़र में कैसे दिखेगा। तो ऐसा यदि टेस्ट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि कौन से ब्राउज़र में क्या-क्या प्रॉब्लम आती है और क्या नहीं आते, ठीक है। तो जब वो प्रॉब्लम पता चल जाएगा तो हम क्या कर सकते हैं, उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। डिजाइनिंग के बाद टेस्टिंग करते हैं तब, ठीक। तो इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं इसको एडिट करने के लिए जो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे, ये ऊपर में एडिटर के बारे में दिखाया भी गया है, ठीक है। एडिट ब्राउजर लिस्ट दिया गया है जिसमें जैसे क्रोम दिया है, Firefox nine nineteen point zero point one zero point two, फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर सिक्स, ये क्या है, वेब ब्राउजर से। यहाँ पे ऊपर में लिखा गया है use the check box in the list to select the group of browser that will be launch when you when using the preview in multiple browser, ठीक है। मल्टीपल याद करेंगे तो ये तीनों जो जो सेलेक्ट करेंगे वो आएगा। आप चाहो तो यहाँ पे ऐड बटन भी दिया गया है, ऐड बटन से किसी और ब्राउजर के बारे में डालना चाहते हैं तो वो आप डाल सकते हैं, आपके पास वो ब्राउजर इंस्टॉल होना चाहिए, ठीक है। जब जब करेंगे तो दिखाएगा। यहाँ पे एडिशनल विंडोज साइज दिया गया कि आप जो एडिशनल है उसकी साइज क्या हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे अस्सी मतलब आठ सौ गुणित छः सौ, ठीक है, ये चौड़ाई और हाइट दिया है ना, विद और हाइट दिया गया है, कितनी चौड़ाई होगी कितनी ऊंचाई होगी उसकी, ठीक है, या रिजोल्यूशन भी बोल सकते हैं। तो इस तरीके से ये सेट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, फाइल पे जाएंगे, है ना, यहाँ फाइल मेन्यू में और प्रीव्यू इन ब्राउज़र ऑप्शन जाएंगे और उसमें लिस्ट जो है एडिट ब्राउज़र लिस्ट को क्लिक करेंगे, जो तब ये जाके ये ब्राउज़र जो डायलॉग बॉक्स है वो दिखाई देगा। इस जब जब ये लिस्ट खुलेगा तो इसमें दिया गया है कि आप नोटिस करेंगे कि बहुत सारा ब्राउज़र है और इसको आप टिक कर सकते हैं, है ना। चेक बॉक्स में क्लिक करेंगे तो वो उसमें चेक करेगा और एड बटन के द्वारा क्या कर सकते हैं, दूसरा पार्ट जो भी ब्राउज़र आपके पास होगा उसको ऐड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे फायरफॉक्स दिया गया है, क्रोम दिया है, इंटरनेट एक्सप्लोरर दिया है, तो हो सकता है यदि आप ओपेरा डालना चाहते हैं तो ओपेरा कर सकते हैं, ठीक है। ओपेरा को भी ऐड कर देंगे, टिक कर देंगे। यदि आप सफारी यूज करना चाहते हैं तो सफारी का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। यदि यूसी ब्राउज़र यूज करना चाह रहा है तो यूसी ब्राउज़र का भी उसमें डाल सकते हैं और टिक कर सकते हैं। इस तरीके से जब ये रन होगा तो आपको डिफरेंट जो है ब्राउज़र्स है उसमें सब मल्टीपल ब्राउज़र्स पे वो दिखाई देगा कि आपका web page अलग-अलग web page, अलग-अलग वेब ब्राउज़र पे कैसे दिखाई देता है और कैसे वो काम करता है, उनका रिजोल्यूशन भी सेट कर सकते हैं, ठीक है। ये पूरा प्रोसेस हुआ आपका क्या, web page आपके एक website बनाने के लिए कि website बनाएंगे website का लोकेशन क्या होगा, उसके अंदर क्या क्या फाइल होंगी, उसमें आप फाइल बनाते हैं तो उसको कैसे नेम से सेव करेंगे। यदि पहला पेज है तो उसको क्या नाम से सेव करते हैं, default dot H T M करके, या फिर इंडेक्स के नाम से सेव कर सकते हैं, या फिर होम नाम से सेव कर सकते हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट जो एक्सटेंशन है वो क्या होता है, एच टी एम एल या एच टी एम नाम से रहेगा, जिसको आप खुद भी सेट कर सकते हैं। ठीक है, इतना हुआ। उसके बाद हम कंटेंट डालते हैं, जो भी, जो भी होम पेज है या फिर जो भी पेजेस बनेंगी उस कंटेंट को सेलेक्ट करके हम स्टाइल शीट की मदद से क्या कर सकते हैं, उसकी डिजाइनिंग कर सकते हैं, उसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। और जैसा आप फॉर्मेटिंग करेंगे उसके हिसाब से ऑटोमेटिक कोड जनरेट होगा, तो आप कोड व्यू में जाके देख सकते हैं कि आपका डेटा कैसा दिखेगा। यदि आप इमेज इंसर्ट करते हैं, इमेज डाल देते हैं, तो उसकी भी कोडिंग ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा और उसकी सी एस एस के माध्यम से इफेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सभी चीज़ें आपको जो है एच टी एम एल एडिटर जो है आपका ये जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सप्रेस वेब है उसमें किया जा सकता है। ठीक है, समझ में आया? कोई डाउट बोलो। हेलो, हेलो, आवाज़ आ रही है? हेलो नीतू, रिया, समझ में आया? ठीक है, नेटवर्क का इश्यू है या से यहाँ से। ठीक है, तो <clears throat> ये स्टेप्स है, जब आप इसको वर्क करेंगे, जब आप कंप्यूटर्स में जब बैठेंगे तो ये चीज़ें आपको आसान लगने लगे कि कैसे करें। ये आप जैसे नॉर्मल डेटा डिस्कनेक्ट।